Hello friends, welcome to Civilstap Himachal. तो दोस्तों, Himachal Pradesh staff selection commission ने सितंबर 2022 के अंदर Himachal Pradesh JBT Commission की वैकेंसीज को लेकर एक नोटिफिकेशन जारी किया था, जिसके अंदर 467 वैकेंसीज को लेकर यहां पर रिक्रूटमेंट जो है वो की जानी थी जेबीटी टीचर्स की। बट यहां पर आप सबको पता है कि दिसंबर 2022 में एचपीएसएससी जो है उसको निलंबित कर दिया गया था प्रदेश की सरकार के द्वारा। अब अगर मैं करंट सिनेरियो की बात करता हूं तो अभी हाल ही में प्रदेश सरकार ने अनाउंस किया कि अब एचपीएसएससी के जो एग्जाम्स हैं वो Himachal Pradesh public service commission यानी कि लोक सेवा आयोग के द्वारा कंडक्ट किए जाएंगे। तो Himachal Pradesh public service commission अब इन एग्जाम्स को कंडक्ट करेगा, बट एचपीएसएससी की कार्य प्रणाली को देखने में एचपीपीएससी को कुछ समय लग सकता है, जिसके चलते हुए यहां पर अब कुछ समय बाद अगर मैं बात करूं कि मार्च में हम उम्मीद कर सकते हैं कि एग्जाम डेट जो है वो अनाउंस की जा सकती है मार्च या अप्रैल के अंदर JBT Commission की। अब वैकेंसीज आई हुई थी, एग्जाम डेट अभी तक नहीं आई है, तो हम एक्सपेक्ट करके चलते हैं कि ये जो परीक्षा है, ये जो एग्जाम है, ये जून या जुलाई के आसपास हो सकती है। तो Civilstap Himachal यहां पर आपके लिए अपना नया बैच जो है लेके आ रहा है फॉर the JBT commission. जो भी बच्चे, जो भी कैंडिडेट्स यहां पर JBT Commission की तैयारी कर रहे हैं, उनकी सहायता करने के लिए हम एक बहुत ही वेल डिजाइंड कोर्स आपके लिए लेके आ रहे हैं, जो कि लगभग तीन महीने का एक कोर्स रहेगा, जिसके अंदर हम आपको प्रत्येक सब्जेक्ट जो है वो कवर करवाने वाले हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाने वाला हूं कि क्या इस बैच में आपको प्रोवाइड किया जाएगा, क्या इस बैच में टाइम टेबल रहने वाला है, कितने लेक्चर्स आपको डेली मिलने वाले हैं, कैसे आपको इन क्लासेस को देखना है। तो वीडियो को अंत तक देखना ताकि आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन जो है वो मिल जाए। क्लियर? तो चलिए बात करते हैं। यहाँ पर सबसे पहले नोटिफिकेशन की बात करेंगे। तो नोटिफिकेशन जो है प्यारे बच्चों वो आया था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ सितंबर 2022 को, और टोटल इसमें चार सौ सतासठ यानी कि 462 वैकेंसीज थी, जिनको लेकर नोटिफिकेशन जो है वो जारी किया गया था। इसके बाद अगर मैं बात करूं एग्जाम पैटर्न की, तो एग्जाम पैटर्न में यहां पर हमने देखा है कि एचपीएसएससी के जो भी एग्जाम्स होते थे उसमें 200 क्वेश्चंस यहां पर पूछे जाते हैं। 200 क्वेश्चंस का एक पेपर यहां पर कंडक्ट किया जाता है, 200 क्वेश्चंस यहां पर पूछे जाते हैं। तो इसमें भी, इस एग्जाम में भी वही पैटर्न फॉलो किया जाएगा और 200 सवाल पूछे जाएंगे और प्रत्येक सवाल आपका आधे नंबर का होने वाला है। प्रत्येक सवाल आपका आधे नंबर का होने वाला है। अब कौन कौन से सब्जेक्ट यहां पर पूछे जाएंगे, देखिए JBT Commission का कोई एग्जैक्ट सिलेबस तो यहां पर डिफाइन नहीं है, बट हम प्रीवियस ईयर पेपर्स को देखकर यहां पर एक अनुमान लगाते हैं, आइडिया लगाते हैं। तो यहां पर मैथ्स एंड रीजनिंग के सवाल आएंगे, सीडीपी के सवाल आएंगे, क्लियर? सीडीपी जिसको हम टीचिंग लर्निंग प्रोसेस कहते हैं, साइकोलॉजी कहते हैं, पेडागॉगी कहते हैं। उसके बाद एचपीजी के Himachal Pradesh का जो जीके है उसके सवाल पूछे जाएंगे, ज्योग्राफी के सवाल यहाँ पर पूछे जाएंगे, इतिहास के सवाल यहाँ पर पूछे जाएंगे, हिंदी के सवाल यहाँ पर पूछे जाएंगे, अंग्रेजी के सवाल यहाँ पर पूछे जाएंगे, जनरल साइंस के सवाल यानी कि जिसको हम एवरीडे साइंस भी कहते हैं उसके सवाल आएंगे। उसके बाद इकोनॉमी से भी जुड़े हुए एक दो सवाल यहाँ पर पूछ लिए जाते हैं। उसके बाद बात करूं तो पॉलिटिकल साइंस जिसको हम पॉलिटी कहते हैं, नागरिक शास्त्र भी कहते हैं, सिविक्स भी कहते हैं, उसके सवाल यहाँ पर पूछे जाएंगे। और उसके बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो है करंट अफेयर्स। तो ये सारे वो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं जिनको लेकर परीक्षा में सवाल आते हैं, इन्हीं सब्जेक्ट्स को लेकर परीक्षा में सवाल आते हैं, इससे बाहर कोई भी सवाल नहीं पूछा जाता। अब बढ़ते हैं कोर्स की तरफ। कोर्स की अगर मैं बच्चों बात करूं तो ये एक ऑनलाइन कोर्स रहेगा जिसमें आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिलने वाले हैं। ठीक है, ये एक ऑनलाइन कोर्स रहेगा जिसमें आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स दिए जाएंगे और जितने भी लेक्चर्स यहाँ पर आपको प्रोवाइड किए जाएंगे ये बाइलिंगुअल रहेंगे, यानी कि दोनों भाषाओं में होंगे, हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों भाषाओं में होंगे, सारे नोट्स दोनों भाषाओं में होंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में। इसके अलावा डेली आपको चार क्लासेस मिलने वाली है, डेली आपको चार क्लासेस जो है वो दी जाएंगी और सारे के सारे सब्जेक्ट को तीन महीने के अंदर अंदर कवर जो है वो कर दिया जाएगा। क्लियर? और हर सैटरडे या संडे को आपका एक लाइव सेशन होगा जिसके अंदर आप टीचर से वार्तालाप करेंगे, बात करेंगे, आपके जो भी सवाल होंगे, जो भी प्रॉब्लम्स होंगी आप उनके साथ शेयर कर सकते हैं, वो आपका सोल्यूशन करवाएंगे, आपको मदद करेंगे। जितना भी यहाँ पर आपको प्रॉब्लम होगा सैटरडे या संडे को आपका एक डाउट सेशन कंडक्ट करवाया जाएगा। उसके बाद आपको मिलेगी एक एग्जाम ओरिएंटेड टेस्ट सीरीज। जी हाँ, आपके बैच के अंदर एक टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड रहेगी जिसके अंदर आपको क्वेश्चंस जो रहेंगे मल्टीपल टाइप्स टाइप्स के वो आपको प्रोवाइड किए जाएंगे इसी के साथ। और आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स का भी एनालिसिस करवा के बताया जाएगा कि किस तरह के सवाल परीक्षा के अंदर आते हैं, तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का सेशन भी यहाँ पर इसके अंदर इंक्लूडेड रहने वाला है। अब इस कोर्स का टाइम टेबल अगर हम देखें तो जेबीटी का ये जो हमारा बैच है that is for the 2023 का, इस बैच के अंदर जो सिलेबस और उसके अकॉर्डिंगली जो हमारा टाइम टेबल रहने वाला है, तो ये जो बैच है ये 1 मार्च से शुरू होने जा रहा है। सबसे पहले तो 1 मार्च 2023 से ये बैच शुरू होने जा रहा है। 1 मार्च 2023 से इसकी क्लासेस शुरू होंगी। तो डेली आपको चार क्लासेस मिलने वाली हैं और ये जो बैच है ये 4 जून को खत्म होगा। ठीक है, और इसमें आपका mathematics, history, Hindi, English, HPGK, general science, CDP, geography, polity, economy, reasoning सब कुछ हम आपको कवर कराएंगे ताकि आपका कुछ भी ना छूटे, आप एग्जाम में पूरे बटा पूरे मार्क्स लेके आए, आप अच्छे से इस नौकरी को सिक्योर कर लें और उसी हिसाब से ये टाइम टेबल बनाया गया है। अब इस कोर्स की बात करें तो जैसे कि मैंने बताया कि फर्स्ट ऑफ मार्च 2023 से ये कोर्स जो है वो शुरू होने जा रहा है और ये जो कोर्स है ये खत्म होगा 4 जून 2023 को, 4 जून 2023 को। तो लगभग तीन महीने की ड्यूरेशन का ये बैच है। क्लियर? और कब तक क्लासेस आपके पास रहेंगी, कब तक आप क्लासेस को देख सकते हो, तो ये क्लासेस जो है बच्चे आप मल्टीपल टाइम्स देख सकते हो, जितनी बार मर्जी आप चाहो आप क्लासेस देख सकते हो। ये क्लासेस तब तक आपके पास रहेंगी जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता, जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता।
अब इस कोर्स की फीस कितनी है, इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए, इन क्लासेस को देख के देखने के लिए आपको कितनी फीस पे करनी है, तो फीस यहाँ पर रहने वाली है 2499, यानी कि चौबीस सौ निन्यानवे रुपए, पच्चीस सौ रुपए आपको फीस देनी है। ये पच्चीस सौ कोई मंथली फीस नहीं है, पच्चीस सौ एक बार की फीस है और एक बार में ही आपको सब कुछ इसी के अंदर मिलने वाला है। ऐसा नहीं है कि हर महीने आपको पैसे देने हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये वन टाइम फीस है, एक बार आपने पच्चीस सौ दिया, फिर तीन महीने क्लासेस आप देखोगे, उसके बाद जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाता वो क्लासेस आपके पास ही रहेंगी, नोट्स आपके पास रहेंगे, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में टेस्ट सीरीज आपके पास रहेगी। और इस बैच को ज्वाइन करने के लिए या फिर डेमो लेक्चर्स को देखने के लिए इस टीचर, इस बैच के अंदर जो भी टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं वो हाईली क्वालिफाइड हैं। उन टीचर्स का डेमो लेक्चर्स देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस पर क्लिक कीजिए और डेमो लेक्चर्स को देखिए। और इसी के साथ साथ मैं आपको बता दूं कि अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है इस कोर्स के दौरान तो आप यहां पर दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं, seven eight one four six double two six zero nine. Clear. इस बैच को ज्वाइन करने के लिए भी डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक अवेलेबल है। ये बैच, ये क्लासेस फर्स्ट ऑफ मार्च से शुरू होने जा रही है, एक मार्च से ये क्लासेस जो है वो शुरू होने जा रही हैं, तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कर लीजिए, जल्दी से जल्दी इस बैच के फुल होने से पहले पहले आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। अदरवाइज फिर हम एडमिशंस को बंद कर देते हैं बाद में। फर्स्ट ऑफ मार्च से शुरू हो रहा है एंड तीन महीने का आपका सिलेबस रहेगा, पच्चीस सौ रुपए फीस है, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में पढ़ाया रहेगा, कंप्लीट कवरेज होने वाली है including test series, including test series. तो जल्दी से जल्दी ज्वाइन कीजिए और किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम आता है तो यहाँ पर दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, seven eight one four six double two six zero nine. बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।